हेलो माय डियर फ्रेंड्स इस एक Sentence ने, इस एक फ्रेज ने कम्प्लीटली मेरी लाइफ चेंज कर दी और मेरे माइंडसेट को कम्प्लीटली चेंज कर दिया। और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि अगर आप इस फ्रेज़ को, इस Sentence को सुनोगे तो आपका भी माइंडसेट कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा और आप पहले जैसे इंसान नहीं रहोगे। मैं एक कॉपी राइटर हूँ और मैं कॉपी राइटिंग करता हूँ। तो मैं रिसेंटली कॉपी राइटिंग से रिलेटेड इस बुक को पढ़ा था, कॉपी राइटिंग सीक्रेट्स, बहुत ही अमेजिंग बुक है। तो इस बुक में मैंने जब इस फ्रेज़ को पढ़ा तो मेरे दिमाग के सारे लिमिटिंग बिलीफ्स दूर हो गए। वो फ्रेज़ है कि before you can be great you have to be good, before you can be good you have to be bad, before you can be bad you have to try, you have to do something. मतलब कि अगर आप ग्रेट बनना चाहते हो तो पहले आपको गुड बनना पड़ेगा, और अगर आप गुड बनना चाहते हो तो पहले आपको बैड बनना पड़ेगा, और अगर आप बैड बनना चाहते हो तो पहले आपको कुछ करना पड़ेगा, कुछ ट्राई आउट करना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा। पर सबसे सैड बात यह होती है कि दुनिया के मैक्सिमम लोग अगर किस किसी चीज़ को शुरुआत करते हैं और अगर उस चीज़ में वो ख़राब करते हैं, उस चीज़ में बहुत सारी गलतियाँ करते हैं, तो वो लोग गिव अप कर देते हैं। You know, मैं एक बुक पढ़ रहा था, secrets of the millionaire mind. उस बुक में एक कोट है कि every master was once a disaster. मतलब जितने भी मास्टर हैं, जितने भी एक्सपर्ट हैं अपने अपने फील्ड में, वो पहले डिज़ास्टर थे, उनको कुछ भी नहीं आता था और वो लोग कुछ नहीं जानते थे। उन लोगों ने भी शुरुआत से शुरू किया, उन लोगों ने भी ट्राई किया और आज जा कर के वो लोग मास्टर बन गए। और अगर हम लोगों को किसी भी फील्ड में कुछ सीखना है तो हम लोगों को एक माइंडसेट आना बहुत ज़रूरी है, और वो है बिगिनर माइंडसेट। और बिगिनर माइंडसेट में क्या होता है कि जब हम लोग शुरुआत करते हैं तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील होता है कि अरे यार, इस चीज़ में तो मैं बिल्कुल अच्छा नहीं हूँ, मैं तो बहुत ख़राब कर रहा हूँ और लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं। और जिसके अंदर ये बिगिनर माइंडसेट आ जाता है वो फिर किसी भी चीज़ से शर्माता नहीं है, वो किसी भी चीज़ को ईज़िली सीख लेता है। इसके दुनिया में बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप किसी भी सक्सेसफुल इंसान से पूछ लो कि वो उन्होंने किसी भी चीज़ को कैसे सीखा था। पहले वो भी उस फील्ड में उतना ही ख़राब कर रहे थे जितना आप ख़राब कर रहे हो, लेकिन उन्होंने कभी गिव अप नहीं किया था। वो लोग करते गए थे, पहले उन्होंने बुरा किया, फिर और बुरा किया और गलतियाँ की, उसके बाद फिर वो अच्छे होते गए, फिर धीरे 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 वो अपने फील्ड में मास्टर बनते गए। तो हम लोगों को बिगिनर माइंडसेट डेवलप करना है और गिव अप नहीं करना है, हम लोगों को सीखते रहना है, क्योंकि ग्रेट बनने का रास्ता यही है। एक टाइम पे माइकल फेल्प्स को भी स्विमिंग नहीं आती थी और उसेन बोल्ट को भी दौड़ना नहीं आता था, लेकिन उन लोगों ने शुरू किया और वो लोग धीरे धीरे कंसिस्टेंसी के साथ दुनिया के उस स्पोर्ट में टॉप पर पहुंच गए और उन लोगों को कोई नहीं पछाड़ पाया। तो उन लोगों ने भी पहले शुरू किया था, उन लोगों को भी पहले नहीं आता था। तो हम लोगों को बिगिनर वाला माइंडसेट चाहिए। वेल देन, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं, अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर दें ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूं। This is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.